मैं फरहान इंडियन मीडिया बुक से और आज हमारे साथ है रिजवान असद नशेमन के चीफ एडिटर और अभी हम जाइजा लेने की कोशिच करेंगे करनाटका का जो ड्रामा अभी तक चल रहा था आज खतम हुआ है और आगी क्या डेवलोप्मेंट का उसके बारे में बात करेंगे रिजवान साइब आपका बहुत-बहुत शुक्री आने का और आप से पहला सवाल यह है कि अभी तक इतने ripping Qué तरफ से तीन मेल्ड वार्टो से थे 3 MLS को दिश्कौलिफाई किया था उसमें 2 Congress के थे एक इंडिपेड़निंट सपोर्ट कर रहा था Congress को और उसने टोटल 14 MLS को उन्होंने डिसकौलिफाई किया है और उससे फेले 3 किया था तो टोडल 17 17 में 13 Congress के हैं, 3 JDS के हैं और एक independent MLA हैं जिसको रमेश कुमार ने डिस्कॉलिफाइ किया है अच्छा ठीक है, अब ये बताए कि आज क्या सिच्वेशन रहा, एडियूरप्पा का फ्लोर टेस्ट हुआ एडियूरप्पा का फ्लोर टेस्ट हुआ, 104 चाहिए था उनको मेजरिटी प्रूफ करने के लिए और बीजेपी के पास 105 MLA थे और एक independent MLA सपोर्ट कर रहा था और वाइस वोर्ट में एडियूरप्पा ने ट्रस्वोर्ट जीत लिए तो फिर सही जो वाइस वोर्ट में तो हो गया तो फिर नंबर काउंटिंग अब्याद में होगा नंबर काउंटिंग नहीं होगा क्योंकि अपोजिशिन सिर्फ 99 थे स्पीकर को मिला के 100 तो अगर काउंटिंग होती तो भी होई होता तो यह कंफॉर्म है कि 104 चाहिए था और 106 इनके पास तो अब पूरी तरह से एडवरपा फिर से करनाटा के सियम बन चुके है यह चोफी फज्वांनल्रे प्रफिख और आज फाइन liल भी पास होगी सेन्टररल गौर्मेंट पास करना था तो फाइन बी पास होगी के उसके बाद सब्लिमेंटरी बज्जेट मेधिक यह बड़ी है का यह तो तीन मेने के न लोग है इसलिए किया होगा कि चलो फॉरी तर पे कर लेते हैं और में भी तीन महिने के बाद मोडिफाई करेंगे इसको मोडिफाई नहीं अभी जो CM एडियूरपा जो सीट पे बेटे हैं वो बहुत नाजूक स्तीती में है क्यों अगर वो कुछ मोडिफाई करने गए तो opposition का problem हो जाएगा और cabinet जो expansion करने वाले हैं पीर या मंगल को इनको बहुत दिक्कत पड़ेगी क्यों क्यों दिक्कत पड़ेगी क्योंकि चार लोग ऐसे हैं जो deputy CM बनना चाहते हैं और चारों को चार deputy CM बनने की chance नहीं है तो इसलिए इनको दिक्कत पड़ेगी और भहुत से लोग बीजेपी में एडियूरपा को चीफ मिनिस्टर नहीं बनना चाहते हैं तो अब यह देखना पड़ेगा कि अपनी पूरी कुर्सी को एडियूरपा कैसे समालते हैं और कैसे लेकर आगे जाते हैं ठीक है अब यह बताई कि डिस्कॉलिफाइड जो कि अब यह लोग क्या आगे करवाई करेंगे जो भी डिस्कॉलिफाइड में अपना केस दर्च करेंगे और बताई कि को सुप्रीम कोट की करवाई चलेगी तो कोट में यह कह सकता है कोट की भाई आपने जो फैसला हुआ है विदान सद्र वो सही है और आपको इस प्रिशनेल शेडूल 10 में कैसा स्पीकर ने उनको डिस्कॉलिफाइ किया है वो सब स्टडी करके रिए फैसला लेती है और इतना अल्दी नहीं होता फैसला तो इस तो यह उनके जगह फिर से री एलेक्शन होगा बेशक री एलेक्शन होता है और यह लोग नहीं कर सकते य तो अभी जो तर्म जो पांच साल का है उसमें यह खता मोरा है पांच साल का दोहजार थीज में तो थीज तक यह लोग खड़ा नहीं हो इसलिए वो चालेंज कर रहे हैं कि जो रमेश कुमार जो रूलिंग देके हैं अमको डिस्कॉलिफाइशन तिल इस असेंबली इस नल् पांटेज है जितना देर होता है बीजेपी के लिए वो अच्छा है और यह डिस्कॉलिफे होने से बीजेपी को बहुत आसान हो गया रहमेश कुमार जो डिस्कॉलिफाइशन किया 17 मेलेस को बहुत आसान हो गया वरना इन 16 17 लोग को कैमिनेट में अकॉमडेट करना था और इस सिचुएशन में अपने लोगों को खुश कर सकता है और इस कैमिनेट में सिर्फ तीस पर चार लोग मिनिस्टर बन सकते हैं तो ठीक है तब यह देखना पड़ेगा रिद्वान साहब कि अगर मालने जी साहिट कोट की करवाई में यह लोग चाहेंगे इसको प्रोंग कर करने के लिए और जब भी एलेक्शन होता है और उस वक्त कि देखें मार्जिन ऑव वोट बहुत कम है आगे पीज़े ज्यादा फरक नहीं है ठीक है तो अगर मालने चार महीना पांच महीना पाद री एलेक्शन यह सतरा जगह पे होता है तो उस वक्त देखना पड़ेगा क की पूरी बात की पूरी जांकारी है अभी अभी हमको एक सोसलस ने बताया कि तीन मॴहने के बाद डिजॉल्फ करके इलेक्शन जाएंगे अचोरी अलेक्शन और अगर अगर 17 लोग को अगर को पर्मिशन दे दिया तो 17 लोग को बीजेपी से सीट देना है और 17 लोग जहां तो अमिर्शा ने कुछ हम सोसर से हमको पता चला है कि तीन महनेता कि चला कर असम्मली एलेक्शन को डिजॉल करके फ्रेश एलेक्शन जाएंगे ताके बीजेपी बड़ी बहुमत से एक सुबीस एक सुथ एक सुथ एक सुथ टार्गेट है लेकिन अभी यह बात यह है कि अग वह बात बात तो यह अगर य कांगर्स का करेश मुड़ी यह ठार्गे है यह प्रेह्ट की कि फ़र्त रहेगा अगर अलग अलग लड़े तो फिर बीजेपी को फ़ादा हो तो अब यह है कि आप जो बोल रहे हो सकता है वह जो सोर्से से खबर पड़ी है खबर है वो सही हो क्योंकि यह अगर सत्रे लोगों को बीजेपी सीट देती है अपने तरफ से जो पुराने नेता और जो कार करता है पहले सहे हो नाखुश होंगे और डिफनेटली वह बीजेपी को सपोर्ट नहीं करेंगे तो उसमें चांसे है कि कॉंग्रेस और जेडियो को ज्यादा सीट मिले तो उससे सरकार गिर सकती है तो डिफनेटली यह जो आप बहुर है सोर्स की बात कि लगता है कि तीन-चार महिना के बाद री-एलेक्शन कराएंगे और पूरी महमत से बीजेपी आने की कोशिच करेंगे अभी और एक पते की बात कहना चाहता हूं अगर आज बीजेपी के पास 106 MLS नहीं होते तो JDS उनको सपोर्ट करती है हमिश्या ने कुमार स्वामी को फोन करके बात स्वामी जो और देवेगड़ा जो सपोर्ट करने वाले थे वो रत कर दिये और इसे साफ जाहिर होता है कि बीजेपी के चंद आइसे लीडर है जो एडियूरप्पा को बैटने नहीं देते इसलिए तीन महने का टाइम माई बोल रहा हूं और वो तीन महने का बजट का लगा ठीक है तो बहुत बहुत शुक्रिया आपको करनाटका का अपडेट देने के लिए आगे इस नजर पर खबर रखे जैसे कुछ हो हमें बताइए हम लोगों तक पहुंचाने के कोशिश करेंगे थैंक्यू सो मच्छ